हेलो सभी को हैप्पी होली, नमस्कार। आज हम बनाएंगे दही बड़े। ये मूंग की दाल है और ये है उड़द की दाल जो मैंने भिगो रखी है पिछले चार पाँच घंटे से। और ये वाली एक बड़ी कटोरी तो उड़द की दाल भिगोई है और यही हाफ कटोरी ये मूंग की दाल, सॉरी ये मूंग की दाल पूरी कटोरी है और उड़द की दाल है हाफ कटोरी, ठीक है। ये मैंने बहुत साफ पानी में धो ली है चार पाँच बार। दोनों को मिक्स कर लूँगी एक साथ में और अच्छे से मिक्स करके मैं इनको मिक्सर ग्राइंडर में डाल के पीस लूँगी। अभी मेरे हाथ हो रहे तो मैं हाथ से ही डाल रही हूँ, आप चम्मच से भी डाल सकते हैं। हाथ से थोड़ा एक्स्ट्रा पानी नीचे ही निकल जाएगा इसका। इसमें कम कम पानी डाल के पीसना है आपको, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। देखो थोड़ी सी चम्मच से डालें आप थोड़ा थोड़ा पानी। अगर गाढ़ी सी दाल रहती है ना, पिसती है जब, तो अच्छा दही बड़े बनते हैं। देखो ये ऐसी पिस गई है दानेदार। ऐसे आप ऐसे करके देखें, हल्का सा दाना फील हो रहा है इसमें, तो आप ऐसे पीस लें इसको। मैंने ये तीन बार में पीसी है। डेढ़ कटोरी दाल है, एक कटोरी मूंग की दाल और आधा कटोरी उड़द की दाल। तो ये मैंने तीन बार में थोड़ी थोड़ी करके तीन बार में पीसी है। देखो ये सारी पिस गई है। देखो कितना थिक सा बैटर है। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच अदरक है कटा हुआ और दो हरी मिर्च हैं, एक पिंच हींग है, ये भी मैं डाल रही हूँ, इससे अच्छा फ्लेवर आता है। एक चम्मच नमक है और इसको हम अच्छे से ऐसे फेंटेंगे, कम से कम दस मिनट फेंटना है हमें इसको। अभी देखो मेरे को पाँच मिनट हुए हैं इसको फेंटते हुए। देखो कैसा इसका कलर चेंज होने लगा है। एक ही डायरेक्शन में फेंटते रहें आप, ऐसा नहीं है कभी इधर से चम्मच घुमाओ, अभी एक ही तरफ को घुमाते रहें चम्मच को, तो ये ज़्यादा अच्छा तैयार होता है फिर। अब जैसे मैं फेंट रही हूँ आप ऐसे ही फेंटते रहें। किसी फैले हुए बर्तन में ले ले। देखो इसका वाइट कलर देखो आप, और कितना फ्लफी हो गया है। तो इसमें अच्छे से हवा चली गई है अंदर। जितनी हवा इसमें अंदर जाएगी उतना ही अच्छा इसका बेस बनेगा, उतने ही अच्छे आपके फूले फूले बनेंगे वो। देखो कितना वाइट हो गया। देखो आप उल्टे चमचे पे लो इसको तो देखो इतनी जल्दी गिर नहीं रहा है, चमचा पूरा ढक गया, तो इसका मतलब है बैटर आपका तैयार है। और इसको चेक करने का एक तरीका और है, आप एक कटोरी में पानी लो और उसमें डाल के देखो इसको, देखो ये ऊपर तैर रहा है इसके पानी के। अगर आपका बैटर ऐसे ऊपर तैर रहा है तो आपका बैटर अब दही बड़े बनाने के लिए एकदम तैयार है फ्राई करने के लिए। ये देखो ऑयल गर्म हो गया है, ये बैटर रखा है यहीं साइड में, ये किशमिश है और मैं इसमें एक किशमिश डालूंगी ऐसे।
इसके ऊपर हल्का सा ऐसे करके इसी को यहीं से उठा लूँगी चम्मच से और ऑयल में ऐसे पलटते हुए छोड़ दूँगी। ठीक है, ऐसे ही मैं करते हुए इसमें पाँच से छः जितने कढ़ाई में आराम से आ जाएंगे इजीली। और देखो ये तेल के ऊपर ही ऊपर तैर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि भाई नीचे डूब जा रहे हैं तब ऊपर आए, तेल के ऊपर ही ऊपर, क्योंकि हमने इसको अच्छे से फेंटा है तो ये ऊपर ही तैरते रहेंगे, हल्के हल्के सिकेंगे। ये बहुत अच्छे बनते हैं, अंदर से बिल्कुल कच्चे नहीं रहते और बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है इनको, बस लाइट सा ही सेकना है। देखो मैं इसमें आठ आ गए हैं एक बार में कढ़ाई में। इसको आप देखो ये बेटर है, मैं सारे ऐसे ही बनाऊंगी करते हुए। देखो ऐसे हल्के हाथ से आप इसको पलट लें, ठीक है, थोड़ा सा आराम आराम से पलटें। देखो ये सिक गए हैं, हल्का सा कलर आ गया है सब पे, अपने आप ही पलट रहे हैं ये। देखो अब ये तैयार हो गए हैं, अब मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। ये देखो ये चेक करने का तरीका, आप इसमें चाकू डाल के देखो, देखो बिल्कुल साफ निकल रहा है ये सब, बिल्कुल साफ चाकू है। अगर ये कच्चे होते तो चाकू सन जाता। देखो आप दबा के देखो कितने सॉफ्ट स्पंजी से बने हैं, फूले फूले एकदम। मैंने दोबारा भी डाल दिए हैं इसमें। और ये वाले अगर आपको अभी खाने हैं तो आप इनको गर्म पानी लें एक भगोने में। ये मैंने गर्म पानी लिया है, ये है इंस्टेंट। अगर आपको अभी खाने हैं दस मिनट में, एक पिंच हींग डालना है इसमें, तो आप ऐसे भिगो कर रख दें, दस मिनट में ये तैयार हो जाते हैं। थोड़ा सा नमक डाल दें इसमें आप, मैंने ज़रा सा और डाला है। और इसको घुमा के अच्छे से ये दही बड़े आप इसमें डाल दें। ये दस मिनट में खाने के लिए तैयार हो जाएंगे। तब तक आप इन्हें ढक के रख दीजिए। बाकी इतने मैं अपने बाकी जो मेरे बचे हैं दाल, उससे और दही बड़े बना लेती हूँ। देखो मैंने इसमें एक साथ ही किशमिश डाल दी हैं बहुत सारी। ऐसे करते हुए मैं एक इसमें किशमिश को अच्छे से ऐसे लपेट लूँगी और वहीं से बैटर उठा लूँगी, तो किशमिश इसके अंदर चली जाती है इस तरह। जहाँ किशमिश डालो वहीं से बैटर उठा लो आप। ऐसे करते हुए मैं ये सारे दही बड़े बना लूँगी।
ये मैंने दही बड़ों के ऊपर डालने के लिए जीरा भून लिया है। इसको मैं मिक्सी के इसमें डाल के पाउडर बना, देखो मैंने पाउडर बना लिया। साथ साथ सारे काम चल रहे हैं, दही बड़े बन गए हैं। ये देखो ये है सारे मसाले एक साथ रखे हैं मैंने। ये नमक है, मिर्च है, ये अमचूर पाउडर है, ये काली मिर्च है और ये भुना हुआ जीरा है। आप अलग अलग करके भी डाल सकते हैं सबको उनके ऊपर, और नहीं तो मैं एक साथ ही मिला के रखूँगी क्योंकि बार बार फिर सब में हाथ होते हैं। मैं सारे को एक साथ मिक्स करके इसको रख लूँगी। सारे दही बड़े बन गए हैं, बन के तैयार हैं। ये मैंने कल के लिए बनाए हैं, तो बाकी तो मैं सुबह भिगोऊँगी और कुछ मैंने अभी भिगो दिए हैं। ठीक है, तो अभी बना लेते हैं मीठी चटनी और हरी चटनी। इसके लिए मैंने डेढ़ गिलास पानी लिया है और ये इमली का पेस्ट है मेरे पास, तो एक चमचा मैंने ये लिया है, ये मैंने इसमें डाल दिया है। इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच नमक से थोड़ा सा ज़्यादा, और कुछ गुड़, थोड़े से काजू और किशमिश, एक चम्मच लाल मिर्च, और मैं इसको उबलने के लिए रख दूँगी। ठीक है, तो ये जब तक ये उबलेगी तब तक मैं हरी चटनी बना लेती हूँ। हरी चटनी के लिए मैंने ली है पाँच हरी मिर्च ली हैं और ये पुदीना लिया है। ये मैंने धो के रख रखे थे सब इसमें बर्तन में, तो इसलिए मैं ऐसे ही डाल रही हूँ। ये हरा धनिया भी इसी में डाल देंगे सारा। ठीक है, इसमें मैं थोड़ा सा डालूँगी जीरा, एक चम्मच नमक और थोड़ा सा पानी। इसको मैं ढक्कन बंद करके अच्छे से पीस लूँगी। देखो ये मैंने पीस के तैयार कर ली है चटनी। देखो ये एक मैंने बाउल में रिता ली है, इसको मैं फ्रिज में रख दूँगी। और अभी देखो इधर ये बनने लगी है अच्छे से, इसमें उबाल आ गया है। तब तक मैं बाकी काम भी करती जा रही हूँ और, और ये साइड में ये भी बन रही है। देखो काफ़ी गाढ़ी हो गई है। देखो खदकते खदकते कितनी अच्छी हो गई है ये चटनी, और ठंडी होने के बाद तो ये और भी ठीक हो जाएगी। तो ऐसे ही आप भी बनाएं और आपको कैसी लगी मेरी ये रेसिपी बताना ज़रूर। देखो गाढ़ी हो गई है ना, बहुत अच्छी। अब मैं इसको एक डब्बे में करके रख लूँगी एक साथ ही, ताकि ये फ्रिज में स्टोर रहे।
ये कई महीने भी ख़राब नहीं होती है, आप इसको फ्रिज में स्टोर करके रखें। देखो मेरा डब्बा भर गया है। ये मैंने देखो ग्रीन और रेड चटनी तैयार कर ली है। और जो मेरे पास दही रखी थी, अब मैं दही को भी तैयार कर लूँगी दही बड़ों पर डालने के लिए। दही को आप छलनी में छान लें तो उससे ना वो अच्छी हो जाती है गाढ़ी गाढ़ी सी लगती है। अगर हम वैसे फेंटते हैं तो उतना अच्छा नहीं होता, आप छन्नी में छान लेंगे तो ज़्यादा बारीक बारीक हो जाती है। इसमें मैं मिठास के लिए डाल रही हूँ एक चम्मच बूरा। तो आप अच्छे से घोल लें इसको। देखो ये तैयार होगी है दही। अब हम प्लेट लगाएंगे दही बड़ों की अपनी। आप ऐसे दही बड़े थोड़े निचोड़ के प्लेट में रख लें। मैंने चार दही बड़े प्लेट में रख लिए हैं निचोड़ के। इनके ऊपर आप दही डालें जो आपने अभी फेंटी है। और ये 10 से 15 मिनट ही भीगे हुए हैं अभी। ये मैंने अभी बनाए थे तो अभी मैंने एक प्लेट लगा के मैं चलो आपको दिखाती हूँ। फिर अब खा भी लेगा, अभी उसको पसंद है बहुत दही बड़े। एक कल का काम मैंने आज ही ख़त्म कर दिया है अपना, सुबह बहुत सारे काम होंगे। ये जो मैंने लाल चटनी बनाई है ये वही है। मुंह में पानी आ रहा है देख के दही बड़ों को। इस पर डाल देंगे थोड़ी सी हरी चटनी। आज मेरा व्रत है इसलिए मैंने खाऊंगी नहीं, ये प्लेट जो मैं लगा रही हूँ इसे अब ही खाएगा। हल्की सी दही। अब कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में ये। इस पे थोड़ी सी हम डालेंगे बेसन वाली भुजिया। क्रंचीनेस आ जाती है इससे, क्योंकि दही बड़े सॉफ्ट होते हैं, इससे थोड़ा सा क्रंच आ जाता है। थोड़े से अनार के दाने गार्निशिंग के लिए। लीजिए ये तैयार है, खाइए, बनाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। देखो कितने सॉफ्ट बने हैं, देख रहे हैं आप, एकदम सॉफ्ट स्पंजी दही बड़े। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखो अब के पास आ गई है प्लेट। Bye bye.